नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल प्लस ब्लोग बहुदान्याट.blogspot.com में स्वागत है लास्ट दो तिन दिन आप सभी को पता है इंटरनेट से माई बंद कर दी गई थी हमारे हर्याना पंजाब रिजन में तो आइटिंग चार-पांज इन बाद हम एक नई वीडियो आपके लिए लेकर आए हैं और इसमें हम करण्ट फेर को कवर करने की कोशिश करेंगे जो आप हमसे उमीद रखते हैं उसी को रखते हुए हम कुछ इंटरस्टिंग कोशिशन आपके लिए लेकर आए हैं और में भी आपके लिए नए हो सकते हैं अन्नून लग सकते हैं आपको कि हाँ ये इंटरस्टिंग हो सकता है तो आईए कोशिशन को करने की कोशिश करते ह कवर और हां जिनों ने हमें अभी सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज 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 आप सभी सिर्क्वेस्ट है कि आप हमें सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब के साथ बैल पे क्लिक करना ना भोलें और हां कमेंट करना भी मत भूला करें जब भी आपको हमारी कोई व तो उसको दोबारा वीडियो देख सकता है, ठीक है start करते हैं, तो वीडियो कोशिची है की जो ये पेपर इस बार सेट किया है, जो कोशिचन डालें, वो इंगलिश में ही डालने की कोशिची है और में भी easy language में ही लिखाया है इसको तो पहला question है which state or union territory police launched रक्षा app for women's safety in 2015 2015 में कौन से state या union territory ने रक्षा नाम की एक application women की safety के लिए लॉँच की थी तो option से मुंबई, चंडिगर्ड, दिल्ली, हरियाना तो इसका जो answer है वो B है चंडिगर्ड next question देखते है which India state has higher number of airports भारत की कि state में सबसे ज़्यादा airport है तो वो है गुजरात, गुजरात इसका answer है second number पर अगर मैं बात करूँ या नि सबसे ज़्यादा गुजरात में है उसके बाद महाराश्टर में है, उसके बाद UP में है next question, who won gold world championship 2017 woman in badminton जो badminton की world championship हुई है 2017 उसमें women's में, जो Glasgow में खेली गई थी उसमें किसने gold जीता है तो वो जपान की नो जाउमी, ओकी हारा ने जीता है जिसमें जो run-up रही है second, वो PV सिंदू रही है तो इस question के according और gold उचा गया है तो वो ओकू हारा है खीके जपान की और जो silver आया है, वो PV सिंदू आया है next देखते हैं When shifted Haryana Special Court of Central Bureau of Investigation CBI की full form from Ambala to Panchkula Ambala से Panchkula, Haryana Special Court जो CBI की थी उसको किसन में shift किया गया था 2012 में, 10 में, 11 में, 13 में तो इसका अंसर 2011 में है ठीक है next question पंजाब CBI court को पटियाला से कहा shift किया गया है यह हाली में 2017 में, I think, इसको shift किया गया है तो question है, पंजाब CBI court को पटियाला से किस शहर में shift किया गया है तो options है, मुहाली, चंडिकर्ड, खरड, जिरकपूर तो इसका अंसर मुहाली है मुहाली में इसको shift किया गया है next question which India's cultural heritage depict यानि चित्रित करना only 200 रुपेज RBI note जो 200 रुपे का RBI का note launch किया गया है उसमें किस culture heritage को चित्रित किया गया है यानि बेंड किया गया है note के उपर तो options है, India gate, Sanchi Stoop, Sun Temple, Conarka या जंतर मंतर तो उसमें Sanchi Stoop को बनाया गया आपको पता है कि last time पचारास का note आया था अब 200 का note आ चुका है तो उसमें Sanchi Stoop लगे हुए next, personal liberty यानि व्यक्तिकर सवतंतर्दा under which articles come Indian constitution भारतिय सब्धान में जो व्यक्तिकर सवतंतर्दा है वो किस article के तहत आती है यानि उन्चेश के तहत आती है तो वो आती है article 21 इसके ओपर काफी अच्छा वर्डिक्ट आया था नीजीता आपने सुना हुए नीजीता नीजीता वर्ड यूज किया जा रहा था इनसान की व्यक्तिकर सवतंतर्दा से रलेके इस question के बारे में काफी चर्चा की गई थी और सुप्रीन कोड ने इसके बारे में अपना वर्डिक्ट सुनाया था तो ये खाफी news में रा था तो इसको यहां रखा गया है नेक्स कोशन डेरा सच्चा सोदा वास established इन जो डेरा सच्चा सोदा है जो सिर्षा में है वो कभी इसका अंसर है विश्वजीत राणा ये गोवा के हेल्थ मिनिस्टर है आपको पता है तीन जगा दुबारा इलेक्षिन हुए थे विधान सभा के एक दिल्ली से दो गोवा से जिसमें जो दो जीते हैं गोवा से वो मनोर पारिकर है और विश्वजीत राणा है ठीक है जो राम चंदर है ये दिल्ली से आप से जीते हैं आम आदमी पार्टी से जीते हैं बवाना कॉंसी ट्रेंसी से दिल्ली से वहाँ से जीते दे ठीक है और जो D option डाला है मैंने परमोव सामन ये गोवा के speaker है ठीक है तो इस का अंसर है विश्वजीत राणा next CBI director appointed by जो CBI के director होता है उसको किसकी दुआरा appointed किया जाता है प्राइम मिनिस्टर द्वारा, Chief Justice of India द्वारा, लोगसभा, opposition leader यानि लोगसभा का opposition जो leader है उसके द्वारा या फिर all of these तो इसका अंसर D है इन सभी के द्वारा यानि इन तिनों के थुरू ही CBI का director appointed किया जाता है होप सो आपको ये हमारे 10 questions interesting और कुछ नए लगे होंगे अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज आप अपना comment करना ना भूले और like करना भी ना भूले इससे ज़्यादा हम और नई वीडियो लेकर आते रहेंगे होप सो आपको हम में हम आप सैटिस्वाइज जाएं हमारी सभी वीडियो से अभी के लिए इतना ही है कुछ नया लेकर आएंगे धन्यवाद